बालों को तेजी से बढ़ाने के लिए असरदार घरेलू उपाए लोगों में पतले बालों की समस्या होना आम बात हो गई है महिला और पूरुस दोनों को सिकायत रहती है कि उनके बाल दिन वे दिन पतले होते जा रहे हैं खास तोर से जो लोग बैस्तता के कारण अपने बालों की देखबाल ठीक से नहीं कर पाते हैं या नहीं कर पाती हैं उन्हें बाल पतने होने की समस्या बहुत जादा रहती है आए दिन लोग तरह तरह के बाल लंबे करने के तरीके अजमाते रहते हैं हेयर जल्दी बढ़ाने के तरीके में लोग कई तरह के हेयर प्रोडक्ट का भी उप्योंग करते हैं बाल लंबे करने के लिए हम गर पर ही कुछ गरेल इसके अपना सकते हैं इनके side effect ना के बराबर हैं और ये बाल बढ़ाने के साथ साथ बालो को मजबूती भी देंगे आपके मुबाइल पर मिल जाए इसके लिए all notification को जरूर सेलेक्ट करें पहला उपाय हम सभी जानते हैं कि जैतून के तेल का उपयोग सामान रूप से खाद तेल की रूप में किया जाता है लेकिन जैतून का तेल बस इतना ही नहीं है क्योंकि इसमें ऐसे पोसक्तत और खनिजपदार्थ उच मातरा में होते हैं जो हमारे स्वास्ता और संदर के लिए फायदमंद होते हैं जैतून का तेल जैतून के फलो से प्राप्त औसदी तेल है जैतून के फलों से आसवासन बिदिद्वारा जैतून का तेल प्राप्त किया जाता है यह प्रेकिरिया बहुत ही लंबी होती है जो समान निरुप से घर में उपयोग नहीं की जा सकती है इसलिए इसे बजार सही खर्दना बहत्तर होता है जैतून के तेल से आप दो मुहें और घुंगराले बालों को भी सही कर सकते हैं इसके लिए जैतून के तेल को थोड़ा गरम कर अच्छे से अपने बालों में लगा कर मालिस करें और किसी कपड़े से अपने बालों को 30 मिनट्स के लिए ढख कर रखें या फिर उन्हें रात बर के लिए खुला छोड़ दें और इसके बाद आप सुबह उठकर अपने बालों को सैंपू से धोलें ऐसा आप अपते में एक से दो बार कर सकते हैं इससे आपके बाल सिल्की, मुलाइम और घने होते जाएंगे दूसरा उपाय गुलाब जल स्कीन केर में गुलाब जल का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है हेर एस्प्रेक्ट मानते हैं कि बालों का रूखापन दूर करने के लिए गुलाब जल का उपयोग सबसे अच्छा प्राकिर्टिक उपाय है सैंपू में गुलाब जल मिलाना बहुत आसान है बाल दोने से पहले सैंपू और गुलाब जल को एक साथ मिलाकर पेश्ट बनाकर लगाना चाहिए हेर फॉल रोकने के साथ गुलाब जल बालों को लंबा करने में मदद करता है जो लोग बार बार डेंड़व से परसान होते हैं उनके लिए भी गुलाब जल फायदेमंद होता है तीसरा उपए बहुत कम लोग इस बारे में जानते हैं लेकिन सरसो का पावडर बाल बढ़ाने में आपकी मदद करता है बता दें सरसो सर्कुलेशन बढ़ाती है और बालो के रोम में आ रही सूजन को कम करती है जिससे आपके बाल स्वस्त और मजबूत भी बनते हैं इसके लिए एक चमच मस्टर्ड पावडर और एक चमच चीने को गरम पानी में मिलाएं और अब तयार मास्क को अपने सकल्प पर लगाएं और एक घंटे के लिए लगा रहने दें और फिर सेंपो से बालो को धो लें हर सब्ता में एक दिन आप मस्टर्ड पावडर का घरेली नुस्खा अपने बालो की ग्रोध के लिए अपना सकते हैं बहुत अच्छे प्रड़ा मिलते हैं ऐसा करने से चाओ था उपाए सफेद बालो के घरेली इलाज के तोर पर करीपत्यों का इस्तमाल किया जाता है करीपत्य बालो के रंग को बरकरार रखने और बालो को असमे सफेद होने से रोकने में मदद करते हैं इतना इनाई करीपत्य हेर करलिंग एजन्ट की तरह कार भी करता है दोस्तों आपको बता दे कि करीपत्य पावडर से बालो को भूरा रंग मिल सकता है इसके लिए आपको नारियल के तेल के साथ करीपत्यों को 10 मिनट तक उबालना होगा और इसके बाद इस उबले हुए तेल को छान लें और ठंडा होने के लिए रख दें और फिर तेल से सकल्पी की अच्छी तरह से मसाज करें एक से दो घंटे बाद बालो को सेंपू से धो लें हपते में दो से चार बार इस प्रिक्रिया को दोरा सकते हैं पांच अबाव पाए प्याज से बाल को मोटा करना काफी प्रिचलित भी दी है ये बाल को मोटा करने के साथ साथ बालों से रूसी और जूई को भी खत्म करने में भी काफी असादार है आपको बस इसके लिए प्याच को अचछे से पीस कर उसकाores निकाल लेना है आपको बता दे कि यह आपको कम से कम दो बड़े चमच प्याच की जूस किया हो सकता है बालों के लिए प्याच के जूस में एक चमच सहद मिलाएं अब इसमें दो चमच जैतुन का तेल भी मिला दें इसे अच्छे से मिक्स करो ना ना भोलें और इसे किसी साप काच की सीसी में रख दें इस तेल को बालों पर अच्छे से लगा कर इसे कुछ देर के लिए छोड़ दें फिर सेंपू से धोलें इसे अपते में तीन बार अपना ये बालों को मोटा करने में बहुत तेजी से आपकी मदद करेगा